नमस्कार दोस्तों, हरे कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब लोग? भाई दूज कब मनाई जाएगी, शुभ मुहूर्त क्या है, तिलक कब करनी है इत्यादि संपूर्ण डिटेल्स वीडियो ऑलरेडी चैनल पर आ चुकी है। आप उस वीडियो को ज़रूर चेक कर लीजिए, समय ज़रूर नोट कर लीजिए। आइए अब हम देखते हैं कि हमें थाल किस प्रकार से सजाना है और इस त्यौहार को हमें कैसे मनानी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले आप एक थाल ले लीजिए और थाल के ऊपर हमें क्या-क्या सामान रखना है। देखिए, गंगा जल मिश्रित शुद्ध जल थोड़ा सा एक लोटा में आपको ज़रूर ले लेनी चाहिए। इसके बाद हम रखेंगे एक घी का या तिल का तेल का एक दिया आरती करने के लिए। एक एक करके मैं सामान बता रही हूँ, आप चाहे तो नोट करके रख सकते हैं। फिर देखिए, तिलक के लिए हमें अक्षत चाहिए। अक्षत के बिना तिलक संपूर्ण नहीं माना जाता है। इसके बाद देखिए, हमने यहाँ पे हल्दी लिया है। तो तिलक के लिए ये सारे सामान बहुत ही मंगलकारक माना जाता है, तो ये सारी चीज़ें हमें लेनी होती है। इसके बाद हम तिलक के लिए रोली ले लेंगे, जिसको कुमकुम भी कहा जाता है, तो रोली हम इसमें ले लेंगे भाई को तिलक के लिए। और आप चाहे तो अष्टगंधा घोल के ले सकते हैं या चंदन घोल के ले सकते हैं, बहुत शुभ माना जाता है, तो चंदन ले लीजिए। फिर इस दिन मिठाई खिलाया जाता है, तो मीठा ज़रूर कुछ लेनी है हमें, कहीं अपने घर के रीति रिवाज के अनुसार मिठाई ले लीजिए। हाथ में बांधने के लिए कलावा ले लीजिए। इसके बाद देखिए, कुछ फूल आपको लेनी है, भाई की विधिवत आरती करेंगे तो उसमें हमें कुछ फूल ज़रूर चाहिए होगा। इसके बाद देखिए, आप एक जटा वाले नारियल ज़रूर ले लीजिए, इसमें थोड़ा सा हिलाकर देख लीजिए, जल होना चाहिए। कहीं कहीं नारियल का गोला चढ़ाया जाता है, तो अपनी परंपरा के हिसाब से नारियल का गोला भी आप ले सकते हैं। एक माचिस आपको ज़रूर ले लेनी चाहिए। तो ये वो सारे सामग्री है जो भाई दूज के थाली में होता है। आप देखिए, एक क्वेश्चन आता है कि दीदी हमारा भाई नहीं है तो हम किसके साथ भाई दूज मनाएंगे? तो भाई दूज मनाने के लिए आप चाहे तो अपने छोटे से लाडला गोपाल जी को अपने साथ भाई के रिश्ता में बांध सकते हैं, यानी कि आप उनको भाई बना सकते हैं। और गोपाल जी को इस दिन भाई दूज के जो त्यौहार है, जो रीति रिवाज है, वो आप गोपाल जी के साथ मना सकते हैं। कई लोग गणेश जी को इस दिन भाई बनाते हैं और गणेश जी के साथ अपना भाई का रिश्ता निभाते हैं। तो ऐसे कई सारे कहानियाँ भी है जिसमें गोपाल जी स्वयं आए हैं अपनी बहन की रक्षा करने के लिए तथा अपने बहन को खुश करने के लिए। तो आप ऐसा ज़रूर कर सकते हैं। अगर आपकी बेटी है और बेटा नहीं है तो कोई बात नहीं, आप गोपाल जी के साथ भाई दूज की जो त्यौहार है वो मना सकते हैं। अब चलिए देख लेते हैं हमें किस तरह से भाई दूज का ये त्यौहार मनाना चाहिए। सबसे पहले आसन लगा के भाई को पूरब की तरफ मुंह करके बैठाइए। फिर जो गंगा जल लिया है उससे थोड़ा सा छिड़ पानी छिड़क के शुद्धिकरण कर लीजिए। फिर भाई को हल्दी, कुमकुम, चंदन, अष्टगंधा तथा अक्षत से तिलक करनी चाहिए। तिलक शुभ मुहूर्त में ही होना चाहिए, मुहूर्त देख लीजिए। इसके बाद हाथ में कलावा बांधेंगे और थोड़ी सी फूल चढ़ाएंगे। फिर भाई को हम आरती करेंगे, तो जो भी आपने दिया लिया है उसे विधिवत आरती करें और इस दिन मीठा ज़रूर खाया जाता है, तो आप मिठाई जो भी लेके आए हैं मिठाई खिलाइए। और हाथ में कहीं कहीं गोला और कहीं कहीं नारियल दिया जाता है, नारियल दीजिए। नारियल देने के बाद जो भी उपहार आप लेके आए हैं अपने भाई के लिए, वो उपहार उनको ज़रूर दे। और बड़ी बहन है तो बड़ी बहन को भी उपहार देना चाहिए। तो इसी तरह से भाई दूज की त्यौहार मनाया जाता है। आशा करती हूँ ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि जिनको भी भाई दूज की त्यौहार मनानी है लेकिन प्रोसेस नहीं पता है या भाई नहीं है फिर भी मनाना चाहते हैं, वो किस तरह से मना पाते हैं। दोस्तों वीडियो अगर थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगा तो please like share and comment, channel को सब्सक्राइब करके रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी लोगों को हरे कृष्णा, राधे राधे, बाय बाय दोस्तों, टेक केयर।